नमस्कार दर्शक मित्रों, आज के वीडियो में tata mutual fund के एक बेहतरीन वैल्यू फंड के बारे में चर्चा करेंगे जिसका नाम है TATA EQUITY PE FUND। दोस्तों, तकरीबन 15 साल पुराना ये फंड है और पिछले 15 सालों के अंदर इस फंड ने एक बेहतरीन वेल्थ बना के दी है और आगे भी अगर आपको आने वाले 10, 15, 20 सालों के लिए निवेश करना हो तो ये एक बेहतरीन फंड है जिसमें आप SIP लमसम के माध्यम से निवेश कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में TATA EQUITY PE FUND के इन्वेस्टमेंट अप्रोच के बारे में हम डिटेल में जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके साथ साथ इस फंड के करंट पोर्टफोलियो के बारे में भी डिटेल में चर्चा करेंगे, कौन कौन सी कंपनी में कितना अलोकेशन दिया है उसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे और वीडियो के अंत में पिछले 15 सालों के अंदर कैसे इस फंड ने SIP के माध्यम से बड़ी वेल्थ बना के दी है उसके बारे में भी डिटेल में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों, आप सभी से अनुरोध रहेगा वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। अगर आपको निवेश ना भी करना हो तो भी वीडियो जरूर देखिए और ज्यादा से ज्यादा अपने मित्रों के साथ, परिवारजनों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। लंबे अवधि में अगर आपको वेल्थ बनानी है तो आपको इक्विटी मार्केट में Mutual Fund के माध्यम से, SIP के माध्यम से निवेश करना जरूरी है और लंबे अवधि में आपको इक्विटी मार्केट ही एक सस्टेनेबल वेल्थ बना के दे सकते हैं। तो अनुरोध रहेगा ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आप इस वीडियो को जरूर कीजिएगा। दोस्तों, ग्रोथ एट फेयर प्राइस ये वैल्यू फंड का एक फिलोसॉफी है। एक फेयर प्राइस पे ही किसी कंपनी में निवेश किया जाता है ताकि उसमें आपको ज्यादा बेनिफिट मिले। कई सारी ऐसी कंपनियां हैं मार्केट के अंदर जो एक एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे करंटली ट्रेड कर रही है और अगर वहां पे आप निवेश करते हैं तो वहां पे आपका अगर आप देखें डाउनसाइड रिस्क बढ़ जाता है। इसके सामने अगर आप कोई कंपनी जो अफोर्डेबल रेट पे आपको मिल रही है, जहां पे फ्यूचर में ग्रोथ भी है, सस्टेनेबल ग्रोथ भी है, तो वहां पे आपको एक अच्छा खासा वैल्यू बाय मिलता है। तो यही अप्रोच लेके वैल्यू फंड निवेश करते हैं। ऐसी कंपनियां जहां पे ग्रोथ भी हो और एक फेयर प्राइस भी हो, वहां पे ही फंड आपका निवेश करेगा और लंबे अवधि में आपको एक सस्टेनेबल वेल्थ बना के ये फंड दे सकता है। ग्रोथ एट फेयर प्राइस, जैसे कि मैंने बताया, ये फंड चीप वैल्यूएशन वाली कंपनी में बाय करेगा, ना कि चीप कंपनी में। मार्केट में कई सारी ऐसी कंपनियां हैं जो अगर आप देखें चीप कंपनियां भी हैं, जहां पे अगर आप देखें सालों से वैल्यूएशन नीचे ही रहा है और आगे भी नीचे ही रहेगा। Fund growth at fair price पे निवेश करेगा। जो कंपनियां फ्यूचर में ग्रोथ दिखाने का पोटेंशियल भी रखती हो और जिनमें वैल्यूएशन भी कंफर्ट आपको मिल रहा हो, वहां पे ही फंड आपका निवेश करेगा। क्योंकि एक फ्लेक्सी कैप फंड रहेगा, पोर्टफोलियो अप्रोच फ्लेक्सी कैप रहेगी, तो ये fund large cap, mid cap, small cap कहीं पे भी निवेश कर सकता है किसी भी रिस्ट्रिक्शन के बिना। तो एक फ्लेक्सी कैप पोर्टफोलियो रहेगा और एक बॉटम अप इन्वेस्टमेंट अप्रोच रहेगी। कंपनी को सिलेक्ट किया जाएगा, ना कि किसी सेक्टर को। लंबे अवधि में bottom up active fund management आपको बेहतरीन रिटर्न बना के दे सकता है। चर्चा करते हैं फंड के करंट पोर्टफोलियो के बारे में।
सबसे पहली कंपनी है भारत की दिग्गज प्राइवेट सेक्टर की बैंक आईसीआईसीआई बैंक। यहाँ पे आठ परसेंट का एलोकेशन फंड ने दिया है। उसके बाद अगेन एक बेहतरीन प्राइवेट सेक्टर की बैंक है जिसका नाम है एचडीएफसी बैंक। यहाँ पे भी 7.7 परसेंट का एलोकेशन फंड ने दिया है। उसके बाद भारत की सबसे बड़ी कंपनी है मार्केट कैप के हिसाब से जिसका नाम है रिलायंस इंडस्ट्री। दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्री पेट्रोकेम में भी काम करती है, इनका रिटेल स्टोर भी है और जियो में भी इनका बिजनेस है। तो एक बहुत बड़ा कंपनी का बिजनेस है जहां पे फंड ने बड़ा एलोकेशन दिया है। उसके बाद भारत की दिग्गज आईटी कंपनी है इन्फोसिस, यहाँ पे 6.6 परसेंट का एलोकेशन दिया है। उसके बाद है अगेन एचडीएफसी ग्रुप की parent company HDFC limited, NBFC segment में काम करने वाली भारत की सबसे बड़ी कंपनी है। इसके साथ साथ HDFC limited, HDFC mutual fund, HDFC life insurance और एचडीएफसी बैंक की भी एक होल्डिंग कंपनी है। तो एक बहुत ही बड़ा इनका भी बिजनेस है, यहाँ पे भी साढ़े पाँच परसेंट का एलोकेशन फंड ने दिया है। उसके बाद है एक बहुत ही डीप वैल्यू शेयर आईटीसी। आईटीसी अगर आप देखें करंटली पाँच परसेंट डिविडेंड यील्ड पे ट्रेड कर रहा है। एक एफएमसीजी कंपनी है, आपको 20 के नीचे के पी पे मिल रही है, तो यहाँ पे भी फंड ने अपना बड़ा एलोकेशन दिया है। उसके बाद अगेन एक दिग्गज आईटी कंपनी, बेहतरीन डिविडेंड देने वाली कंपनी एचसीएल टेक्नोलॉजी, यहाँ पे साढ़े चार परसेंट का एलोकेशन दिया है। उसके बाद पीएसयू सेक्टर की दिग्गज कंपनी पावर ग्रिड, यहाँ पे 3.8 परसेंट का एलोकेशन दिया है। उसके बाद सीमेंट सेक्टर की कंपनी है एसीसी, यहाँ पे तीन परसेंट का एलोकेशन दिया है। रेडिको खेतान, ये एक स्मॉल कैप कंपनी है, लिकर सेगमेंट में काम करने वाली, यहाँ पे 2.7 परसेंट का एलोकेशन फंड ने दिया है। उसके बाद प्राइवेट सेक्टर की बेहतरीन बैंक एक्सिस बैंक, यहाँ पे 2.7 का एलोकेशन फंड ने दिया है। उसके बाद एक पीएसयू बैंक है, भारत की सबसे बड़ी पीएसयू बैंक है एसबीआई, यहाँ पे ढाई परसेंट का एलोकेशन फंड ने दिया है। आगे बढ़ते हैं, अगली कंपनी है ओरेकल फाइनेंशियल सर्विस, ये एक आईटी कंपनी है मिड साइज की और एक बेहतरीन डिविडेंड देने वाली कंपनी है, इसमें भी बहुत बड़ी वैल्यू है, यहाँ पे दो परसेंट का एलोकेशन फंड ने दिया है। उसके बाद अगेन भारत की सबसे बड़ी IT company Tata consultant service limited, अपने सेगमेंट की दिग्गज कंपनी, यहाँ पे दो परसेंट का एलोकेशन फंड ने दिया है। उसके बाद है एक बेहतरीन mid size pharma company Alembic pharma, यहाँ पे दो परसेंट का एलोकेशन फंड ने दिया है। आईआरसीटीसी पीएसयू कंपनी है, बट अपने सेगमेंट की एक मोनोपोली रखने वाली कंपनी है आईआरसीटीसी। रेलवे टिकट बुकिंग में ये कंपनी मेजोरिटी मार्केट शेयर रखती है, यहाँ पे दो परसेंट का एलोकेशन दिया है। सन टीवी, ये अगर आप देखें एंटरटेनमेंट सेगमेंट में काम करने वाली कंपनी है, यहाँ पे दो परसेंट का एलोकेशन दिया है और यहाँ पे भी बहुत बड़ी वैल्यू है। सन टीवी बेहतरीन सस्टेनेबल डिविडेंड देने वाली कंपनी है, तो ये भी फ्यूचर में एक अच्छा वैल्यू बाय फंड के लिए बन सकता है। बजाज ऑटो भारत की दिग्गज कंपनी है two wheeler and three wheeler segment में, और ये कंपनी अब इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी एक बहुत ही बड़े स्तर पे आने वाली है, तो ये भी ईवी की बड़ी स्टोरी बन सकती है जिसका फायदा फंड को भी मिल सकता है। उसके बाद है एएमसी सेक्टर की एक बेहतरीन कंपनी यूटीआई एएमसी, इसमें भी डीप वैल्यू है, इस पे भी हमने कुछ महीने पहले डिटेल में वीडियो भी बनाया था। यूटीआई एएमसी एक बहुत ही बड़े बिजनेस सेगमेंट में काम करती है, पेंशन फंड में भी इनका बिजनेस है, इसके साथ साथ Mutual Fund में भी इनका बिजनेस है, और यहाँ पे भी 1.8 का एलोकेशन फंड ने दिया है।
अगली कंपनी है भारत की सबसे बड़ी टायर बनाने वाली कंपनी एमआरएफ, यहाँ पे 1.8 प्लस का एलोकेशन दिया है। उसके बाद टाटा ग्रुप की बेहतरीन ऑटो कंपनी टाटा मोटर्स, और ये भी ग्लोबल स्तर पे ईवी की एक बहुत बड़ी स्टोरी में पार्टिसिपेट कर सकती है। जेएलआर इनका एक बहुत ही बड़ा सेगमेंट है जहां पे इलेक्ट्रिक व्हीकल एक बहुत ही बड़ा कंपनी के लिए वर्टिकल बन सकता है। यहाँ पे 1.7 का एलोकेशन फंड ने दिया है। थ्री एम इंडिया एक एमएनसी कंपनी, यहाँ पे 1.6 का एलोकेशन दिया है। डॉक्टर रेड्डीज एक दिग्गज फार्मा कंपनी, 1.5 का एलोकेशन यहाँ पे दिया है। और उसके बाद ही टाटा ग्रुप की एक बेहतरीन एग्रो सेगमेंट में काम करने वाली कंपनी है रेलिस इंडिया, यहाँ पे 1.5 का एलोकेशन फंड ने दिया है। और चर्चा करें पोर्टफोलियो के बारे में तो इक्विटी ओरिएंटेड पोर्टफोलियो है, 97% एलोकेशन इक्विटी में दिया है। एक कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो है, ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन नहीं किया है फंड ने, 30-80 शेयर है पोर्टफोलियो के अंदर। एक कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो आपको एक बेटर अल्फा बना के दे सकता है लंबी अवधि के अंदर। टॉप 10 कंपनी में एलोकेशन 54 प्लस का है। एवरेज पी इस पोर्टफोलियो का तकरीबन 24 का है। अगर आप देखें निफ्टी का करंटली एवरेज पी तकरीबन 29 के आसपास चल रहा है, तो निफ्टी के पी से थोड़ा कम पी पे ये पोर्टफोलियो बनाया गया है। एवरेज मार्केट कैप इस पोर्टफोलियो का 1,90,000 करोड़ का आसपास का है। तो एक large cap oriented portfolio currently अगर आप देखें लार्ज कैप में करंटली 66 का एलोकेशन दिया है, मिड कैप में 21 और थोड़ा बहुत स्मॉल कैप में भी करंटली एलोकेशन फंड ने दिया है तकरीबन 9 प्लस का। और आगे अगर अपॉर्चुनिटी मिले तो फंड आपका एलोकेशन स्मॉल कैप में बढ़ा भी सकते हैं। तो मार्केट के सिचुएशन के हिसाब से फंड आपका एलोकेशन अलग अलग सेगमेंट में मूव कर सकते हैं। तो Tata Equity PE fund दोस्तों 179 इसका करंट एनएवी है, वैल्यू फंड है, तो इसमें डेफिनेटली इक्विटी का ही रिस्क रहेगा। फंड मैनेजर है सोनम उदेशी, जो टाटा ग्रुप के एक दिग्गज फंड मैनेजर हैं। 23 साल का इनके पास एक्सपीरियंस है, तो एक बड़ा एक्सपीरियंस रखने वाले फंड मैनेजर है। बहुत ही पुराना फंड है अपने सेगमेंट का, 2004 में फंड को लॉन्च किया गया था। तो अगर आप देखें तकरीबन फंड ने 17 साल कंप्लीट किए हैं और जब से ये फंड लॉन्च हुआ है तब से अब तक फंड ने अगर आप देखें एक बेहतरीन अल्फा बना के दिया है। अगर किसी इन्वेस्टर ने दस हज़ार रुपये भी इस फंड में लगाए होते जब ये फंड लॉन्च हुआ था, तो तब से अब तक फंड ने अगर आप देखें दस हज़ार का एक लाख सेवेंटी नाइन थाउजेंड बना के दिया है। तो एक बड़ी ग्रोथ दिखाई है फंड ने पिछले 16 सालों के अंदर और 18 प्लस के सी ए जी आर से इस फंड ने रिटर्न बना के दिया है। तो एक बहुत ही बेहतरीन ग्रोथ फंड ने दिखाई है पिछले सालों के अंदर। आगे भी ये फंड आपको सस्टेनेबल ग्रोथ बना के दे सकता है और बड़ा ई एम भी नहीं है फंड का, तो इसको मैनेज करना भी ईजी रहेगा। तकरीबन 4600 करोड़ का ही फंड का साइज है, तो एक छोटी साइज का ई एम रखने वाला बेहतरीन फंड है Tata Equity PE fund. लंबी अवधि के लिए एक बेहतरीन विकल्प है। करंटली आप एसटीपी के माध्यम से लमसम भी कर सकते हैं। अगर आपके पास कैपिटल है और आपको 5 साल से अधिक टाइम फ्रेम के लिए निवेश करना है तो आप लिक्विड फंड में निवेश करके आने वाले 3 से 6 महीने की एसटीपी ले सकते हैं, या फिर आप SIP के माध्यम से इस फंड में निवेश कर सकते हैं। 5 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल की SIP भी आप इस फंड में कर सकते हैं। तो SIP कैसे इसको फंड में परफॉर्मेंस दिखाया उसके बाद चर्चा करते हैं। पिछले सालों में अगर किसी इन्वेस्टर ने इस फंड में SIP की होती तो उसको कैसा रिटर्न मिला है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं।
दोस्तों, अगर किसी इन्वेस्टर ने दस हजार रुपए की SIP Tata equity PE fund में की होती जब ये फंड लॉन्च हुआ था तब से अब तक, तो 2004 से 2021 के बीच में 206 मंथ की SIP हुई होती और बीस लाख साठ हजार रुपये निवेश होते दस हजार के रुपये के हिसाब से, और यूनिट परचेस होते पचास हजार चार सौ इकतालीस, और आज की डेट में उसकी वैल्यू बनती है नब्बे लाख इकतीस हजार सात सौ तिरासी। बीस लाख का नब्बे लाख फंड ने बना के दिया है SIP के अंदर सोलह परसेंट सी ए जी आर से। तो SIP में भी फंड ने बेहतरीन प्रदर्शन दिखाया और आगे भी ये फंड आने वाले दस पंद्रह सालों के लिए बेहतरीन फंड है SIP के लिए। तो दोस्तों, अगर आपको फंड में निवेश करना है तो आप हमें दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। दोस्तों, एक बहुत ही बेहतरीन फंड है TATA EQUITY PE FUND। तो अनुरोध रहेगा कि इस वीडियो को आप शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो Investmentmantra को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी हमारा नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you for watching.